राम राम भाई सभी साथियों को, जितने भी अपने हरियाणा सीईटी की तैयारी करने वाले भाई बहन हैं सभी को राम राम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्रुप टू, जो कि आपका इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का जेई का ग्रुप है, तो इसमें आपका सेफ स्कोर क्या रहेगा चार गुना के लिए। तो भाई वीडियो सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा। साथ में अपना टेलीग्राम चैनल है The Burning Study के नाम से, तो वो भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर सारी आपको अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहती हैं। तो भाई सबसे पहले अगर हम कट ऑफ की बात करें तो ये आंकड़ा आपको पता होना चाहिए। ये आंकड़ा अगर हम यहाँ पे यूज करेंगे तो यहाँ पर साठ नंबर से ऊपर अगर देखा जाए ना तो यूआर कैटेगरी में अठारह हज़ार चार सौ बच्चे हैं, ईडब्ल्यूएस में नौ हज़ार बच्चे हैं, एससी में चार हज़ार बच्चे हैं, बीसीए में बहत्तर सौ बच्चे हैं और बीसीबी में जो है वो आपके सात हज़ार पाँच सौ बच्चे हैं। अब देखा जाए तो ग्रेजुएट जो है ना, इसमें जो आंकड़ा जो दिया गया है साठ से ऊपर, इसमें आपके ग्रेजुएट भी हैं और कुछ ऐसे हैं जो प्लस टू करके या फिर फर्स्ट ईयर में या सेकंड ईयर या थर्ड ईयर में है या फिर कोई डिप्लोमा में है, तो ऐसे कैंडिडेट भी हैं। तो देखिए भाई, अगर हम बात करें, अगर साठ परसेंट हम माने कि यहाँ पर एक सर्वे करवाया था उसके अकॉर्डिंग साठ परसेंट आया था कि ग्रेजुएट जो है साठ परसेंट है, मैक्सिमम डाटा है ये, इससे ज़्यादा तो है ही नहीं, साठ परसेंट मैक्सिमम ग्रेजुएट हो सकते हैं। यहाँ पर बात करें इसमें ग्रेजुएशन की अगर बात करें ना तो कितने बच्चे मिलेंगे यहाँ पर अठारह हज़ार चार सौ का साठ परसेंट करोगे तो ग्यारह हज़ार चालीस कैंडिडेट मिलेंगे भाई। अगर बात करें ईडब्ल्यूएस की तो यहाँ पर आपके मिलेंगे पाँच हज़ार चार सौ। यहाँ पर बात करें चार हज़ार बच्चे हैं तो इसका चौबीस सौ, ये यहाँ पर बहत्तर सौ हैं तो चार हज़ार तीन सौ बीस और बीसीबी में मिलेंगे चार हज़ार पाँच सौ। अब एक बात ध्यान दीजिएगा, इसमें साठ परसेंट में आपके जो डिप्लोमा वाले बच्चे हैं ना इलेक्ट्रिकल के और सिविल के, वो भी आ चुके हैं भाई, ठीक है, ज़्यादा बच्चे नहीं हैं तो ये भी आ चुके हैं। कभी सोचो कि यार वो तो लिए ही नहीं, तो यहाँ पर वो भी आ चुका है। साथ में अगर बात करें, देखो भाई सीधी सीधी बात है, साठ परसेंट बच्चे हमने आंकड़ा उठा लिया। अगर हम बात करें इलेक्ट्रिकल और सिविल, मैंने सिविल को मैं बीच में क्यों लेके आया हूँ, तो इसलिए लेके आया हूँ भाई, एक ग्रुप अपना ऐसा है, कैटेगरी नंबर शायद सात है, सॉरी कैटेगरी नंबर ट्वेंटी फोर है, ट्वेंटी फोर नंबर कैटेगरी है, उस वो सो क्या है, सिविल वाले भी भर सकते हैं और इलेक्ट्रिकल वाले भी भर सकते हैं। तो इसका मतलब की बात यह है कि सारे भरेंगे तो कंपटीशन में क्या है, सिविल वाले भी आएंगे, इलेक्ट्रिकल वाले भी आएंगे, तो ग्रुप टू में भी आएंगे और ग्रुप वन में भी उल्टा है, ग्रुप वन में भी क्या है, इलेक्ट्रिकल वाले भी भर सकते हैं और सिविल वाले भी भर सकते हैं, और ग्रुप टू में भी ऐसा ही है, इलेक्ट्रिकल वाले भी भर सकते हैं और सिविल वाले भी भर सकते हैं। तो यहाँ पर दोनों का अगर आंकड़ा लगाया जाए तो करीब पाँच परसेंट बच्चे मिलेंगे जो कि बीटेक है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो भाई बीटेक का अगर हमने सिविल और इलेक्ट्रिकल का लगाए तो पाँच परसेंट के पास में आंकड़ा मिलेगा। तो हमने जो साठ परसेंट जो हमारा आया था उसका पाँच परसेंट निकाला, तो यहाँ पर ये हमारे पास में आंकड़ा आ चुका है, कट ऑफ जो है यूआर के हिसाब से EWS, SC, BCA, BCB, तो ये इतने कैंडिडेट होंगे जो साठ नंबर से ऊपर होंगे। अगर बात करें वैकेंसी की, तो हमारे पास में जो जनरल की वैकेंसी है एक सौ पैंतालीस, अगर एक सौ पैंतालीस का अगर चार गुना करते हैं तो पाँच सौ अस्सी बच्चे बुलाए जाएंगे।
ईडब्ल्यूएस की जो वैकेंसी अठावन है, चार गुना करते हैं दो सौ बत्तीस बच्चे बुलाए जाएँगे। एससी की जो वैकेंसी है चौंसठ है, अगर चार गुना करते हैं दो सौ छप्पन बच्चे बुलाए जाएँगे। बीसीए की वैकेंसी है उनसठ, तो बुलाए जाएँगे कितने, चार गुना दो सौ छत्तीस। बीसीबी की तैंतीस वैकेंसी है, तो यहाँ पे फिक्स है डेढ़ सौ बच्चे बुलाए जाएँगे। क्यों? क्योंकि तीस और चालीस के बीच में डेढ़ सौ बच्चे बुलाने हैं। तो यहाँ पर अगर कट ऑफ की बात करें ना भाई, तो यहाँ पर देखो पाँच सौ बावन बच्चे हमारे पास में है साठ से ऊपर, बुलाने कितने, पाँच सौ अस्सी। तो यहाँ पर जो कट ऑफ जो है फिफ्टी नाइन यहाँ पर आप देखने को मिल सकती है, फिफ्टी नाइन के आसपास। यहाँ पर हमारे पास में दो सौ सत्तर बच्चे अवेलेबल हैं, बुलाने कितने, दो सौ बत्तीस। तो यहाँ पर कट ऑफ कम रहेगी, लगभग लगभग यहाँ पर सिक्सटी टू के आसपास। एक सौ बीस जो है इलेक्ट्रिकल और सिविल के हमारे पास में अवेलेबल हैं, जिसमें दो सौ छप्पन बुलाने हैं। तो यहाँ पे कट ऑफ जो है काफ़ी कम रहेगी, पचपन नंबर से भी कम मान लीजिए, शायद चौवन नंबर के आसपास। अगर बात करें बीसीए की, दो सौ पच्चीस बच्चे बुलाने हैं, हमारे पास में दो सौ छत्तीस हैं, लगभग लगभग कट ऑफ जो है साठ ही रहेगी आपकी। बीसीबी की बात करें, दो सौ पच्चीस बच्चे बुलाने हैं, हम सॉरी दो सौ पच्चीस बच्चे हमारे पास में हैं, डेढ़ सौ बच्चे बुलाने हैं। तो यहाँ पर जो है ना वो काफ़ी गैप मिलेगा, यहाँ पे आपकी कट ऑफ जो है ना लगभग लगभग सिक्सटी फाइव के आसपास रहेगी। अब बात करते हैं भाई एक्स्ट्रा मार्क्स की, ये है आपके बिना एक्स्ट्रा मार्क्स। तो इसमें देखो काफ़ी बच्चे ऐसे होंगे जिनको नंबर मिले हैं पाँच, काफ़ी ऐसे हैं जिनको नहीं मिले हैं। तो इससे स्कोर में आप प्लस थ्री जोड़ दीजिएगा भाई, प्लस थ्री जोड़ लीजिएगा, तो ये आपका सेफ स्कोर रहेगा। अगर बात करें, मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी उसमें कट ऑफ ज़्यादा बताई थी मैंने, क्यों? क्योंकि उस टाइम पर सर्वे का आंकड़ा जो है ना एग्जैक्ट हमारे पास में आया नहीं था, लेकिन अब है हमारे पास में आंकड़ा जो है वो अवेलेबल है। तो अब जो है कट ऑफ बिल्कुल सटीक है, लगभग लगभग इसमें थोड़ा बहुत ही चेंजमेंट हो सकता है, ज़्यादा चेंजमेंट नहीं होगा। अगर प्लस तीन करते हैं तो यहाँ पर जो कट ऑफ है आपकी उनसठ नंबर से लेकर बासठ नंबर, यहाँ पर बासठ से लेकर पैंसठ नंबर, यहाँ पर चौवन से लेकर सत्तावन नंबर, साठ से लेकर तिरसठ नंबर और पैंसठ से लेकर अड़सठ नंबर आपको कट ऑफ देखने को मिल सकती है। ये कैटेगरी वाइज मैंने बता दिया है आपको। तो ये है आपका भाई इलेक्ट्रिकल ग्रुप टू की एक्सपेक्टेड कट ऑफ। इसमें ज़्यादा जाने की उम्मीद कम है और इसके आसपास रहने की उम्मीद ज़्यादा है। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर जरूर करना। Thank you so much.